Abhishek से लड़ाई होने के बाद अब Khanzaadi और Anurag क्या एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करते नजर आ रहे हैं और यहाँ पर अब Khanzaadi से Anurag ये जानने की कोशिश कर रहा है कि क्या वाकई में तुझे Abhishek पसंद है और पूरे घर को ऐसा क्यों लगता है कि तेरे और Abhishek के बीच में कुछ चल रहा है। यहाँ पर हम आपको ये भी बता दें कि Anurag ने Khanzaadi से ये पूछने की कोशिश की कि तू अगर सीरियस है तो हर किसी के पास जाकर बैठकर Abhishek के बारे में क्यों बुराई करती है, जिस पर Khanzaadi का कहना था कि मैं किसी के पास भी नहीं गई, मेरे पास सब आ रहे थे। तो Anurag ने कहा कि अंकिता तुझे क्या कह रही थी, जिस पर Khanzaadi का दावा था कि यहाँ पर लड़ाई होने के बाद विक्की भैया और अंकिता की मेरे पास आई थी अंकिता ये कहने के लिए कि देख किस तरीके से वो कर रहा है और वो जिस नेचर का है तू जानती ही है। तो एक बात तो तय है कि अब यहाँ पर हम आपको बता दें कि लगातार जो है Anurag Khanzaadi को ये समझाने की कोशिश कर रहा था कि अगर तेरे और Abhishek के बीच में कुछ है तो वो बात तू अपने तक ही रख, हर किसी को बताने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ऐसा करने से तुम दोनों के बीच में गलतफहमियां पैदा करने की कोशिश की जाएगी। तो क्या आपको लगता है कि वाकई में Khanzaadi और Abhishek के बीच का जो बॉन्ड है वो घर वालों की वजह से ख़राब हुआ है? यहाँ Khanzaadi ये कहती नज़र आई कि पहले तो था लेकिन अभी मेरे को कुछ भी फील नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर मैं जानती हूँ कि Abhishek चीज़ों को लेकर सीरियस नहीं, तभी तो हमारी बात हो या ना हो मुझे इस बात से कोई फ़र्क पड़ता ही नहीं है। आप इस बारे में क्या कहेंगे? कमेंट में अपनी राय लिखकर ज़रूर बताएं, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।